ये आर्बी के पत्तों से बने बड़े हैं ये खाने में बहुंती टेश्टी लगते हैं आप इसे एक बार जरूर बना कर देखिए 4-5 गंटे तक भिगोई हुई उड़त की दाल इसे दोकर इसके चिलके निकाल लेंगे आप इसकी जगे पर बिना चिलके वाली उड़त की दाल भी ले सकते हैं लेकिन चिलके वाली दाल से बने बोड़े नरम और स्वाधिष्ट बनते हैं डाल को मेक्सी के जार में डाल कर इसे दरदरा पिस लेंगे यह अर्वी के पत्ते हैं इसे साफ करके इस तरह से बारिक बारिक काट लेंगे पीसी वी उड़त की दाल में कुटी वी हरी मिर्च, थोड़ी सी सोंफ, हल्दी पावडर, स्वाध अनुसार नमक, कटा हुआ हरा दनिया और कटे विये अर्वी के पत्ते डालेंगे इन सबको अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से फेटे विये मिलाने से वड़े नरम बनते हैं एक कड़ाय में तेल गर्म करेंगे वड़ो को बनाने के लिए मैंने ये केली का पत्ता लिया है आप चाय तो पॉली थिन भी ले सकते हैं इस पर पानी लगाएंगे और इस तरह से वड़े बनाएंगे तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तो इसमें वड़ो को डालेंगे और इसे मीडियम आज पर तलेंगे इसे इस प्रकार से हिलाते विए दोनों तरब से अच्छे से तलेंगे जिससे हमारे वड़े अच्छे से तले जाएंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे ये हमारे गरमा गरम वड़े बनकर तयार है ये खाने में बहुती स्वाधिश्ट लगते है कि अच्छे से बनकर तलेंगे